आज की इस वीडियो के अंदर हम latest judgments of the week discuss करेंगे। हर हफ्ते मैं एक वीडियो लेकर के आता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। इसके अंदर पूरे हफ्ते में जो जो important judgments आई हैं हाई कोर्ट Supreme Court की, मैं उनका रिव्यू देता हूं आपको, जो कि बेसिकली वो जजमेंट जो आप अपने Judiciaryexams के मेन स्टेज में यूज कर सकते हो। सो, इनको आप समरी आप बना के रखो अपने रजिस्टर्स के अंदर। अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, आपको रेगुलरली इनकी पीडीएफ फाइल्स मिलती रहेंगी। इन जजमेंट्स को जरूर यूज करना, इससे मार्क्स डेफिनेटली आपके मेंस में बहुत ज्यादा इंक्रीज होने वाले हैं। अच्छा, एक और मैं आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दूं, हमारे इंस्टीट्यूट की एक ऐप है, अगर आप उस ऐप को डाउनलोड करोगे तो उसके बहुत सारे फायदे मिलेंगे। क्या क्या? सबसे पहले तो हमारे इंस्टीट्यूट के जो जो जुडिशरी के कोर्सेज हैं, हरियाणा एडीए के courses, test series, prelims, mains की टेस्ट सीरीज, सारे कोर्सेज की डिटेल्स आपको ऐप के अंदर मिल जाएगी। और अगर आपको अच्छा लगे तो आप किसी कोर्स के अंदर एनरोल भी कर सकते हो। साथ साथ अगर आप एनरोलमेंट नहीं भी करते हो तो भी आपको डेली न्यूज़लेटर मिलता रहेगा। इंस्टीट्यूट का न्यूज़लेटर बनता है, डेली बनता है, और वो और वो डेली बेसिस पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता रहेगा। साथ साथ बहुत सारे live sessions free of cost हम करते हैं जुडिशरी एग्जाम से रिलेटेड, बहुत सारे टेस्ट हम करते रहते हैं, जैसे अभी हमने हरियाणा एडीए का भी टेस्ट किया था। ये सब आपको फ्री एक्सेस मिलता रहेगा। सो ऐप कैसे डाउनलोड करें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। अदरवाइज मैं आपको कन्वीनियंस के लिए बता दूं, अगर आप Android यूजर हो तो अपने प्ले स्टोर में जाकर के सर्च करना Chinar Law Institute, आपको ऐप मिल जाएगी। और अगर आप iOS यूजर हो तो आप सर्च करना अपने ऐप स्टोर में my institute, आपको ऐप मिल जाएगी। सो, फिलहाल इस, इस वीडियो को आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो को प्रोसीड करते हैं, समझते हैं कौन कौन सी जजमेंट्स आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं जो कि आप अपने मेंस के अंदर यूज कर सकते हो। सो, अभी recently Arvind Kumar versus state of NCT of Delhi के अंदर कोर्ट ने बोला है, ये सत्रह जुलाई की जजमेंट है। Supreme Court बेसिकली क्या है, ये थ्री एक्चुअली क्या था, तीन सौ दो का मैटर था, मर्डर का केस था, उसको थ्री जीरो फोर ए में कन्वर्ट कर दिया Supreme Court ने। हुआ यह था कि एक पुलिस के एक पुलिस कांस्टेबल के पास, एक पुलिस ऑफिसर के पास एक सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल थी और वो उसने सेफ्टी मोड उसके अंदर ऑन नहीं किया हुआ था, उसने रखी हुई थी अपने पास, सेफ्टी मोड ओपन नहीं था उसका। तो ऐसे में हुआ क्या, उसने कुछ दूसरे कांस्टेबल से, अपने कोलीग से किसी से कुछ बोला कुछ काम करने के लिए, उसने मना किया, तो उनके बीच में आपस में स्कफल हो गई, ठीक है, मतलब हाथापाई सी हो गई हल्की फुल्की। उस हाथापाई में क्योंकि जिस वो पुलिस ऑफिसर जिसके पास वो सेमी ऑटोमेटिक गन थी, उसने सेफ्टी अपनी ऑन नहीं करी हुई थी उसने अपनी पिस्टल की, तो उसे गोली चल गई and the other constable died.
तो यहाँ पे 302 के अंदर कन्विक्ट किया गया, बट Supreme Court ने कहा भाई this is not the matter of 302, ये 304 ए का मैटर है। क्यों? क्योंकि सेफ्टी अगर उसने ओपन नहीं भी करा हुआ था अपनी सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल में, दैट डज नॉट मीन कि हम ये इन्फर कर लें कि उस, उस पुलिस ऑफिसर की नॉलेज थी कि उससे कोई डेथ हो सकती है। देखो यहाँ पे इस केस में नॉलेज कहीं से इन्फर नहीं हो रहा, एंड इसीलिए 304 ए नेग्लिजेंस जरूर है, पर ये नॉलेज ऑफ डेथ नहीं है। यहाँ पे देखो मर्डर को प्रूव करने के लिए कल्पेबल होमिसाइड प्रूव करना पड़ता है 299 के अंदर। 299 में या तो इंटेंशन प्रूव करनी होती है या तो नॉलेज प्रूव करनी होती है। इंटेंशन नॉलेज प्रूव नहीं होती तो नेक्स्ट टेस्ट होता है 304 ए का, क्या रैशनेस या नेग्लिजेंस प्रूव हो रही है? अगर हाँ तो हम रैश नेग्लिजेंट एक्ट के लिए लायबल कर देंगे। सो, इस केस में आप 304 ए के और 302 के बीच में डिफरेंस को समझने के लिए इस केस को पढ़ सकते हो, इसको यूज कर सकते हो। देन अगले केस के अंदर चलते हैं, Pawan Bhasin versus state of UP. अब इसके अंदर क्या हुआ था, सो बेसिकली ये इंटरिम कॉम्पनसेशन का एनआईए का कॉन्सेप्ट है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में अभी रिसेंट अमेंडमेंट्स हुई थी जिसके अंदर इंटरिम कॉम्पनसेशन ऐड किया गया है। फॉर एग्जांपल अगर आपने मुझे चेक दिया, वो डिसऑनर हो गया और मैंने आपके अगेंस्ट केस फाइल किया, तो जब मैं केस फाइल करूंगा तो मैं कोर्ट से कह सकता हूं कि सर मुझे फिलहाल जो चेक अमाउंट है उसका अप टू 20% का कॉम्पनसेशन दिलवाओ। केस तो चलता रहेगा, फिलहाल मेरे को इंटरिम कॉम्पनसेशन, इंटरिम मतलब टेम्परेरी कॉम्पनसेशन अभी दिलवाओ। सेक्शन 143 कैपिटल ए के अंदर, इस प्रोविजन के अंदर एनआईए के कोर्ट अप टू 20% का कॉम्पनसेशन मुझे दे सकता है। फॉर एग्जांपल अगर 1 लाख का चेक है तो कोर्ट उस रिस्पोंडेंट को, मतलब जिसका वो चेक था, ठीक है, ड्रॉर, सो वो जिसका वो चेक था, जिसने जिसका वो बाउंस हुआ है, जो डिसऑनर हुआ है, उसको बोलेगा कि भाई अप टू 20% आप इसको अभी इमीडिएट कॉम्पनसेशन दो। सो, मैंने बेसिकली केस फाइल करा डिसऑनर ऑफ चेक का सेक्शन 138 के अंदर और इंटरिम कॉम्पनसेशन मांगा सेक्शन 143 कैपिटल ए में। कोर्ट 143 ए का ये ऑर्डर कब करेगा? जब दूसरी पार्टी मतलब रिस्पोंडेंट या वो एक्यूज बोल लो, रिस्पोंडेंट बोल लो, वो जब जिस टाइम वो प्ली ऑफ गिल्ट की सिचुएशन आएगी। प्ली ऑफ गिल्ट क्या होता है? Do you plead guilty on this charge? Court पूछेगा 138 के लिए कि आप प्लीड गिल्टी करते हो, वो कहेगा नहीं आई डोंट प्लीड गिल्टी। तो ऐसी सिचुएशन में उसके बाद ही 143 ए का ऑर्डर हो सकता है। That means plea of guilt से पहले 143 ए का ऑर्डर नहीं हो सकता। ये बात Supreme Court ने इस केस में क्लियर करी है, ठीक है। सो प्ली ऑफ गिल्ट से पहले नहीं हो सकता, प्ली ऑफ गिल्ट के बाद 143 ए का ऑर्डर कोर्ट कर सकता है, ठीक है। ये आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, प्रीलिम्स में भी आ सकता है ये ये क्वेश्चन, तो ध्यान रखना है इसका। ओके, नेक्स्ट केस चलते हैं, Lokendra Gurjar versus state of MP. So यहां पे क्या था, यहाँ पे बेसिकली एक पिटीशन फाइल हुई थी जिसके अंदर पब्लिक सर्विसेज के अंदर ओबीसी एंड अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर रिजर्वेशन क्लेम की जा रही है कि रिजर्वेशन होनी चाहिए। और जो लिटिगेंट था वो पिटिशनर, उसने कहा कि सर एक ना न्यूट्रल बेंच आप सेटअप करो। न्यूट्रल बेंच का मतलब कि एक ऐसा बेंच सेटअप करो जो ना तो ओबीसी कैटेगरी के हों मतलब जजेस, और ना ही अनरिजर्व कैटेगरी के लिए हो। कोर्ट ने कहा भाई who are you to tell us कि हम कैसा बेंच सेटअप करें। सो, उसने मांगा स्पेशल न्यूट्रल बेंच। कोर्ट ने बोला कि रिक्यूज करना है नहीं करना, रिक्यूज मतलब विड्रॉ करना कि हम इसको डिसाइड करें या नहीं करें, क्योंकि हमारा खुद का अपना इंटरेस्ट इसमें इन्वॉल्व हो सकता है। हम इस मैटर को डिसाइड करें नहीं करें ये तो हम डिसाइड करेंगे, कोई पिटिशनर कोई लॉयर हमें नहीं बता सकता, कोई वकील हमें नहीं बता सकता कि हमें रिक्यूज करना है या नहीं करना, क्या हमें उसको डील करना है या उससे रिक्यूज होना है। रिक्यूज होना मतलब हमें हटना है, किसी और जज को इसको बेंच को कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए हम बोले। सो रिक्यूज करने की जो पावर है ये सिर्फ कोर्ट के पास है, कोई वकील हमें नहीं सिखा सकता, कोई लॉयर हमें नहीं सिखा सकता कि हमें रिक्यूज करना है या नहीं करना, ठीक है। सो आप ये प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस के टॉपिक के अंदर इस केस को यूज कर सकते हो। नेक्स्ट केस में चलते हैं, P Yuva Prakash versus state. So basically यहां पे पॉक्सो का मैटर इन्वॉल्व था जहां पे एज बड़ी मैटर करती है। अब एज को डिटरमिन करने के लिए कोर्ट ने यहां पे कुछ चीजें बताई। देखो एज कैसे पता चले कि विक्टिम की एज या एक्यूज की एज क्या थी, उस एज को कैसे पता लगाया जाए। कोर्ट ने कहा कि जो एडमिशन के जो आ, आ, स्कूल के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं या फिर यहां पे लिखा टीसी ट्रांसफर सर्टिफिकेट्स में जो एज लिखी होती है, कह रहे ये रिलायबल नहीं होते, हमें ये चेक करना पड़ेगा। Section 94 of POCSO prevention sorry section 94 of JJ act juvenile justice act हमें बताता है एज कैसे कैलकुलेट करनी है, एज के लिए प्रूफ क्या होंगे। एज के लिए कोर्ट कह रहा है कि सबसे अच्छा प्रूफ तो होता है टेंथ की मार्कशीट, मतलब मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट जो होता है, that is the best proof. अगर वो नहीं है, स्कूल का कोई इक्विवेलेंट कोई और प्रूफ है, अब वो सर्टिफिकेट दे सकते हो। अगर वो भी नहीं है तो ऐसी सिचुएशन में जो म्युनिसिपैलिटीज या पंचायत ने जो कोई सर्टिफिकेट इशू करा वो दे सकते हो। और अगर वो भी नहीं है तो फिर एक ऑसिफिकेशन टेस्ट होता है जिससे कि बेसिकली बोन वगैरह के बेसिस पे बोन का टेस्ट होता है, जिससे पता चलता है कि उस बंदे की एज कितनी है, उस उस पर्सन की एज कितनी है। ऑसिफिकेशन टेस्ट आप करा सकते हो, लेकिन वो टेस्ट का ऑर्डर कौन करेगा, या तो कोई बोर्ड करेगा, या तो कोर्ट करेगा, या तो कमेटी करेगी। सो, अपने आप से ऑसिफिकेशन टेस्ट नहीं हो सकता। सो, सबसे पहले देखना है हमारे पास क्या टेंथ की कोई सर्टिफिकेट है या नहीं है, मतलब टीसी या एडमिशन के अंदर जो स्कूल के पास जो रिकॉर्ड्स हैं, कह रहे ये सब कोई प्रूफ नहीं होते। अगर टेंथ की सर्टिफिकेट नहीं है तो उस केस में इक्विवेलेंट स्कूल का कोई और सर्टिफिकेट है तो वो देख लो, वो भी नहीं है तो फिर उस केस में म्युनिसिपैलिटी पंचायत का कोई सर्टिफिकेट है डेट ऑफ बर्थ के लिए तो वो देखो, वो भी नहीं है तो ऑसिफिकेशन टेस्ट होगा या और जो प्रोसीजर सेक्शन 94 जेजे एक्ट कहता है वो फॉलो किया जाएगा। ठीक है, so again this important case. Next case में चलते हैं। सो ये है Ravi Prakash versus state of Orissa. इसके अंदर बेसिकली पॉक्सो का सेक्शन 37 इन्वॉल्व था। देखो सेक्शन 37, I am so sorry, POCSO नहीं है, NDPS, narcotics drugs and psychotropic substances act, NDPS का सेक्शन 37 यहां पे इन्वॉल्व था। सेक्शन 37 कहता है भाई देखो अगर किसी एक्यूज को अरेस्ट करा है एनडीपीएस के अंदर तो उसको बेल सिर्फ तब मिलेगी जब ये प्रूव हो जाए, जब ये सेटिस्फाई हो जाए। सेटिस्फैक्शन क्या होनी चाहिए कि इस आदमी ने कोई क्राइम नहीं किया। जबकि अगर बेल के अदरवाइज आप लॉ पढ़ो, लॉ समझो, अगर जो हम सीआरपीसी के अंदर बेल के प्रोविजंस के लिए जो गाइडलाइंस फॉलो करते हैं उसके हिसाब से ये है कि अगर कोई chance of repetition of crime नहीं है, अगर वो भागेगा नहीं, एब्सकॉन्ड नहीं होगा, इन्वेस्टिगेशन में पार्टिसिपेट करने के लिए रेडी है, तो उसके बेसिस पे एंड एक्सेट्रा, उसके बेसिस पे बेल मिल जाती है। ऑफेंस प्रूव होगा नहीं होगा ये कोई डिटर्मिनेशन नहीं होता बेल के लिए। अब वो तो लास्ट में जाकर के जब ट्रायल कंक्लूड हो जाएगा, जजमेंट आएगी, तब जाकर के पता चलेगा इस आदमी ने क्राइम करा ही नहीं करा। तो उसके बेस सेक्शन 37 कह रहा है भाई सेटिस्फैक्शन होनी चाहिए, प्राइमा फेसी सेटिस्फैक्शन होनी चाहिए कि this person has not committed crime. This should not be, court ने क्या बोला, this is against article 21 freedom of liberty के अगेंस्ट है ये, कि आप किसी को uh, जबरदस्ती प्रोलॉन्ग इनकारसरेशन के अंदर, अगर बेसिकली प्रोलॉन्ग अगर जेल के अंदर रख रहे हो तो ऐसी सिचुएशन में इनकारसरेशन मतलब जब बहुत लंबे टाइम तक जेल में आप बंद करके रख रहे हो और उस बेल दे, देने के लिए कंडीशन लगा रहे हो कि भाई हम तो बेल सिर्फ तब देंगे जब ये प्रूव हो जाएगा कि सेटिस्फाई हो जाएगा कि इस आदमी ने कुछ नहीं क्राइम किया है और ये फिर से क्राइम रिपीट नहीं करेगा। अरे ये तो बहुत गलत है। तो अभी कम से कम ट्रायल तो कंक्लूड होने दो, तभी तो पता चलेगा कि क्या उसने ऑफेंस किया या नहीं किया। तो इसीलिए इस सेक्शन 37 को कोर्ट ने कहा भाई इसको थोड़ा लिबरली कॉन्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, और अगर लंबे टाइम से कोई आदमी जेल में बंद है और अभी ट्रायल चल ही रहा है तो उसके अंदर उसको बेल पर रिलीज किया जा सकता है। सेक्शन 37 लिमिटेशंस नहीं लगाएगा इस पर, इस तरीके की। आई होप आपको ये सारी जजमेंट समझ में आई होगी and these are all important judgment for your judiciary exams. इनको नोट करते रहो, यूज करते रहो। पीडीएफ चाहिए तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो, आपको पीडीएफ रेगुलरली मिलती रहेंगी। Thank you so much for watching. I will see you in the next video.